में बात करेंगे Canadian College में स्थिडी क्यों करें केनेडियन कॉलेस 2008 में ऐधापित विंक्यूवर में एक प्राइविट कॉलेज है ya British Columbia Canada में स्थित है college, business है ना या फिर आपका international व्यापार, management, IT, social media मेंниц capitalism और certificate programs प्रोआइड करता है वेंक्यूवर शहर के सेंटर में स्थित कैनेडियन कॉलेज के जो है है इसमें पांच मंजिल और 13 क्लासेज शामिल है देखो आपको जो है वो मिल जाती है हारवे है्लें के बड़ी सारी शकालर जैती है पांच पूश तरह की म bill मैं कॉलेज के रूप जिसके लिए higher education जो है वो प्रवाइड करते हैं अब Canadian College अलग-अलग subjects में डिप्लोमा और certificate courses प्रवाइड करता है और इसके लिए कुछ Ontario के St. Lawrence College के साथ partnerships में मतलब double क्रेडिशन के साथ बनाए गए हैं और इसके इलावा आपके business management या फिर आपके finance management या आपके आई-टी या फिर international business है ना social media marketing है ना arts and science है यह सारी चीज़ें उसमें आपको मिल जाती हैं college campus में digital classrooms और computer lab के साथ-साथ high-speed wireless connection की facility available है campus restaurants students के लिए food भी provide करता है और इसमें rooftop भी शामिल है और इसके इलावा international students यहाँ पर home stay की options भी सुन चुन सकते हैं जो माँ पर रहना चाहते हैं और या फिर वह बाहर जाके भी रह सकते हैं वह आप पर depend करता है ठीक है देखो Canadian college क्यों चुने scholarships की facility है financially कमजोर students के लिए Canadian college में कई तरह की scholarships program चलाए जा रहे हैं जिने students प्राप्त करके Canadian college में पढ़ने का अपना सपना पूरा कर सकते हैं ठीक है अच्छा फिर affiliated है Canadian college को western association of schools and colleges के groups से affiliation दी गई है है ना फिर सुभी था कि अगर मैं बात करूँ कॉलेज केंपस में digital classrooms है computer lab है इसके साथ high-speed wireless connections की facility भी अविलेबल है courses की बात करूँ Canadian college में कम समय में अलग-अलग subjects में डिप्लोमा और certificate courses भी अविलेबल है ठीक है और इसकी यह मान्यता भी है यहां पर है ना affiliated है proper और Canadian college के time limit है है ना बिजनस courses है यहां पर business management को अब डिप्लोमा है बिजनस management certificate है अच्छा international business management certificate है ना बहुत सारे इसमें है hospitality को लेकर के है international international trade को लेकर के है information technology को लेकर के courses काफी सारे हैं बहुत सारे courses है इसमें ठीक है अब बात करेंगे इसकी eligibility क्या चाहिए डिप्लोमा या certificate course में admission नेने के लिए students को plus 2 में कम से कम 50% से 60% नंबर होने चाहिए और एक अच्छा IELTS score आपका होना चाहिए minimum आपके 6 overall not less than 5.5 in each section आपके होने चाहिए और Canadian college के लिए application process आपको proper पर पता होना चाहिए है ना documents के अगर मैं बात करूं तो सारे आपके educational academics documents आपके उनके transcripts है ना grade card सब कुछ होना चाहिए passport size photograph चाहिए passport photo चाहिए visa resume English जो आपका है IELTS का वो चाहिए LOR चाहिए आपकी SOP चाहिए आपकी ठीक है अगर मैं fee structure की बात करूं तो डिप्लॉमें बिजनस management जो है 18 महीने का course है एप्रॉक्स एप्रॉक्स आठ लाग से लेके साड़े 8 लाग तक इसकी fees है certificate in business management and co-op program है जो 12 महीने का course है एप्रॉक्स फीस 5 लाग से लेकर के 6 लाग रुपे तक है डिप्लॉमें बिजनस fundamentals एप्रॉक्स फीस 8 लाग रुपे के आसपस है 9 महीने का course है ठीक है और certificate in international business 6 महीने का course है 5-6 लाग रुपे के आसपस फीस है certificate in business administration 3 साल का course है एप्रॉक्स आप लगा के चलो 33 लाग के लिए के फीस आजाती है डिप्लामिंड मेनेजमेंट और दौ साल का खूर्स है 11000 लाग रुपे के आसपस की फीस आजाती है certificate in hospitality management और और एक साल का खूर्स है प्रॉक्स छेक लाग रुपे की पीस आजाती है फिर certificate in hospitality marketing कि एंड टीन साल का को शाइच टिसए कि लाक रफे का सबस्क्राइब आज जाती है और रहने का करचा यहां पर एप्रॉक्स दो इक लग रपे का सबसे दो तिन लाग खाने की बात करों तो तो लाखर पर क्यास्पास अपका खर्चा है ठीक है और इसमें स्कॉलर्शिप्स भी आपको मिल जाती है कंपनी भी अच्छी मिल जाती है जिसमें आपकी प्लेस्मेंट्स हो जाती है ठीक है